इमेजिन करके देखो कि क्या होगा जब आपके पेरेंट्स आपकी लाइफ को एक remote control के थ्रू कंट्रोल कर सके। मुझे पता है आप लोगों को ये बात सुनने में बहुत ज़्यादा ऑकवर्ड लग रही होगी, पर इस movie में सीरियसली ऐसा ही होने वाला है। एंड मैं ये बात शर्त लगा के कह सकता हूँ कि आप लोगों ने ऐसी movie पहले कभी नहीं देखी होगी। तो वीडियो के एंड तक बने रहना एंड हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना अगर आप लोग नए आए हो तो। चलिए स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। movie की स्टार्टिंग में हम लोग जूली नाम की एक औरत को देखते हैं जिसका भी कुछ दिन पहले ही डाइवोर्स होता है अपने पति से। हम लोग देखते हैं कि इनका एक बच्चा भी है बेवे, जिसकी कस्टडी जूली के पास आती है। अगले दिन हम लोग देखते हैं कि जो एक आदमी होता है वो जूली के घर पे आता है। वो उसका जो सामान होता है, नेसेसरी आइटम्स होते हैं उसके होम के लिए, उनको घर पे रख के जाता है। और उसके जाने के बाद ही जूली एकदम से अपने घर की सफाई को स्टार्ट कर देती है। और यहाँ पर हमें पता पड़ता है कि उसको एक फोबिया है, जिससे कि अगर उसे कहीं पे भी गंदगी दिखती है तो वो उसे साफ़ करने लगती है, क्योंकि उसे जर्म्स और डर्ट से एलर्जी है। अब एक दिन यहाँ पर जूली बेबी के कमरे को साफ़ कर रही होती है और उसे साफ़ करते करते एक यहाँ पर बॉक्स मिलता है उसके बेड के नीचे। तो जूली को वो बॉक्स कुछ अजीब लगता है तो वो उसे खोल के देखती है तो उसे यहाँ पे स्कूल की स्टैम्प्स मिलती है और उसे पता पड़ता है उसकी उसका जो बेटा था वो उसे इतने महीनों से पागल बना रहा था और स्कूल के नकली टेस्ट पेपर्स पे नकली यहाँ पर स्टैम्प मार के उसके सिग्नेचर करवाता था। हम लोग अब बेवे को देखते हैं जो कि अपने ग्रुप के साथ बैठा था और एक ट्रिप के लिए प्लान बना रहा था और पास में उसके एक लड़की आती है जो कि अपनी फ्रेंड का उससे एक ट्राउज़र मांगती है, तो उसे ट्राउज़र देता है और सभी लोग उस पर हंसने लगते हैं। पता नहीं वो लोग अब क्यों हंस रहे थे। अब इसके बाद हम लोग देखते हैं कि बेवे का टेस्ट था और वो अपनी टेस्ट पेपर को वापस अपने घर पे लेकर जाता है और सोचता है कि घर पे जाके मैं स्टैंप लगा लूँगा। तो हम लोग देखते हैं बेवे वापस अपने दोस्तों से ये बात कह के अपने घर की तरफ निकल जाता है। पर घर जाकर बेवे के एल लगने वाले थे, क्योंकि उसे अब पता नहीं था कि उसका जो स्टैंप बॉक्स है वो उसकी मॉम के हवाले हो गया और उसकी मॉम को वो स्टैम्प बॉक्स मिल गया। बेवे उसे ढूंढ रहा होता है, तभी यहाँ पर उसकी मॉम जूली आती है और वो उसे उस बॉक्स को पकड़ा देती है, जिससे कि हमें पता पड़ जाता है कि उसकी जो मॉम थी उसे सारी सच्चाई पता पड़ चुकी है और जो बेवे था अब वो भी पढ़ने की एक्टिंग करने लगा था और वो ऐसा दिखा रहा था कि उसने कुछ करा ही ना हो। हम लोग देखते हैं उसकी मॉम उसे डांट रही होती है और वो भी अपनी मॉम को इग्नोर कर देता है और उसे लिटरली अपने दिमाग में गुस्सा आ रहा था। Hey guys, wait wait wait, मैं आप सभी लोगों के लिए एक दूसरा चैनल बनाया है जहां पर मैं कुछ पॉपुलर एनाइम्स को एक्सप्लेन कर रहा हूं। आप लोग कमेंट करके बताइए इस वीडियो में कि आप लोगों को कौन सा नेम पसंद है, मैं उसकी एक्सप्लेनेशन आप लोगों को अपने दूसरे चैनल पर दूंगा। इस चैनल का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाकर सब्सक्राइब कर लेना एंड बेल आइकन दबाना मत भूलना। चलिए कंटिन्यू करते हैं। हम यहाँ पर देखते हैं कि बेवे को अपनी मॉम जूली बिल्कुल भी पसंद नहीं थी। साथ ही साथ हमें पता पड़ता है कि उसको आर्ट एंड क्राफ्ट का भी शौक था।
लेकिन बेबे की मॉम नहीं चाहती थी कि वो एक आर्टिस्ट बने, वो चाहती थी कि मेरा बेटा एक इंजीनियर बने, जैसा कि हर पेरेंट चाहता है। और हम देखते हैं कि बेबे का यहाँ पर जो शौक़ था वो आर्ट एंड क्राफ्ट में था। अब हम लोग देखते हैं कि उसकी जो मॉम होती है जूली, वो उसे फिर से डांट के अब उसके रूम के बाहर चली जाती है। अब अगले सीन में हम लोग जूली को देखते हैं जो कि अपने बेटे को सक्सेसफुली डांटने के बाद बाहर आ जाती है कुछ घूमने के लिए। अब हम लोग देखते हैं एक हर पेरेंट की तरह अब उसको भी लगता है कि उसने अपने बेटे को ज़्यादा ही डांट दिया है, तो वो उसके रूम पे जाती है, खटखटाती है, पर यहाँ पर अंदर कुछ और ही चल रहा था। जो बेवे होता है वो अंदर रंगरलियाँ देख रहा था। हम लोग देखते हैं जैसे उसका बेटा गेट नहीं खोलता तो वो बाहर चली जाती है और वो एक एडवर्टाइजमेंट देखती है जहाँ पर वो लोग कह रहे थे कि साइंटिस्ट ने एक कमाल किया और एक कमाल का एक्सपेरिमेंट तैयार किया है जिससे कि लोग अपने बेटे को कंट्रोल कर सकते हैं, पर वो नहीं बताते कि वो किससे कंट्रोल कर सकते हैं। पर तभी यहाँ पर हम लोग देखते हैं कि जूली को पता नहीं पड़ता कि वो प्रोडक्ट क्या है। तभी यहाँ पर हम देखते हैं वही आदमी आ जाता है जो कि उस स्क्रीन में दिख रहा था, वो जूली के साथ बैठ जाता है। तभी हम देखते हैं वो आदमी जूली से कहता है कि क्या तुम अपने बेटे को कंट्रोल करना चाहती हो, तो जूली उसकी बात को मान जाती है। और हम, हम लोग अगला दिन देखते हैं जहाँ पर हम लोग बेबे को देखते हैं जो कि अपने स्कूल के लिए तैयार हो रहा था और रास्ते में जाते समय उसको एक लड़की से टकरा जाता है। अब हम देखते हैं वो एक कार को रोकता है, जहाँ पर हम देखते हैं वो टैक्सी में बातें करता हुआ जा रहा था उस ड्राइवर से। हम लोग अब देखते हैं जो बेवे होता है उसे लगता है कि वो अभी भी पिछले दिन में जी रहा है, क्योंकि आज जो भी इंसिडेंट उसके साथ हो रहे थे वो पिछले दिन में भी उसके साथ हुए थे। वो अपने दोस्तों से तारीख पूछता है तो उसके दोस्त उसे बताते हैं कि आज सेवन्थ ऑफ जुलाई है, और वो नहीं मानता, वो कहता है कि सेवन्थ ऑफ जुलाई तो कल थी। अब हम लोग देखते हैं वो अपने दोस्तों के साथ, उसको ऐसा ही लग रहा था जैसे वो कल में ही हो, क्योंकि जो जो उसके साथ कल हो रहा था वही उसके साथ आज हो रहा था, और वो लड़की आज भी उसके साथ वही ट्राउज़र लेने के लिए आई थी। उसे पता नहीं पड़ रहा था कि उसके साथ ये क्या अजीब घटनाएं हो रही हैं। हम लोग अब बेवे को देखते हैं जो कि अपने रूम में आ जाता है और वो उस बॉक्स को ढूंढने की कोशिश करता है जो कि उसे नहीं मिलने वाला था, पर अनफॉर्चुनेटली वो उसे बॉक्स को मिल जाता है और वो उसके अंदर सारे कंटेंट को देखता है तो उसके अंदर वो सारे स्टैम्प्स भी थे। हम लोग फिर से देखते हैं कि जो बेवे होता है वो अपने उसी टेस्ट पेपर के ऊपर उन सभी स्टैम्प्स को लगा के फिर से अपनी मॉम को दे देता है। यहाँ पर हम देखते हैं कि उसको मॉम को ये पता पड़ जाता है कि उसके बेटे ने उसके साथ फिर से झोला छापी करी है और उससे फिर से झूठ बोला है, और उसकी मॉम उससे कुछ नहीं कहती। वो कहते हैं कि खाना लग चुका है और तुम खाना खा सकते हो। अब हम लोग देखते हैं अगला दिन, जहाँ पे हम देखते हैं कि बेबी फिर से उठता है और वो फिर से उसी दिन की तरह जो इंसिडेंट हो रहे थे वो दिन फिर से उसके साथ होने लगते हैं। वो फिर से उसी टैक्सी ड्राइवर कार में बैठा था और टैक्सी ड्राइवर जो बातें कर रहा था वो वही बातें कर रहा था जो उसने पिछले दिन करी थी। हम लोग देखते हैं बेवे फिर से उसी लेटर को लेकर आता है जो कि ये नकली स्टैम्प्स को लगा के अपनी मॉम को देता है और उसकी मॉम उससे कहती है कि मैंने तुमको तीन अटैम्प्ट दिए थे अपनी गलती को सुधारने के लिए, पर तुमने अपनी गलती नहीं सुधारी, जिसकी सज़ा तुम्हें ज़रूर मिलेगी।
जूली यहाँ पर बेवे से कहती है कि अगर तुमने जल्द से जल्द अपनी गलती को नहीं सुधारा तो तुम इसी दिन के लूप में बार बार ही चलते रहोगे। हम लोग देखते हैं जूली एक रिमोट निकालती है और उस रिमोट को रीसेट पे सेट करके उसके ऊपर चला देती है, जिससे कि जो बेवे होता है वो फिर से उसी दिन में पहुंच जाता है और उसका दिन फिर से एक और बार उसी तरह से स्टार्ट होता है। हम लोग देखते हैं ऐसा करते करते चार से पाँच दिन बीत जाते हैं और हमें पता पड़ता है कि उस आदमी ने ये रिमोट दिया था जूली को ताकि वो अपने बच्चे को सुधार सके और उसकी लाइफ को अपने अकॉर्डिंग कंट्रोल कर सके। अब हम लोग देखते हैं जैसे ही एक हफ्ता बीत जाता है, बेबे को लगता है कि अब उसे सच्चाई अपनी मॉम को बता देनी चाहिए, तो वो अपना जो रियल टेस्ट पेपर होता है वो अपनी मॉम को दे देता है। अब हम देखते हैं कि उसकी जो मॉम होती है उसे एक दिमाग में एक आइडिया आता है कि वो अपने बेटे का जो एक दिन था वो उसे पंद्रह दिन के बराबर करेगी, यानी कि जब उस वो एक लेसन पढ़ेगा तो उसे पंद्रह दिन बाद वो लेसन जो है रिपीट करना पड़ेगा, जिससे कि उसकी जो नॉलेज थी वो भी अच्छी हो जाएगी और वो आगे चल के एक फ्यूचर में इंजीनियर बन सकता है। अब हम लोग देखते हैं वही ऐसा ही करती है अपने बेटे के साथ। हम देखते हैं कि यहाँ पर जूली के दिमाग में एक आइडिया और आने लगता है कि उसे खाना खिलाने का, क्योंकि हम देखते हैं कि जो बेवे था उसे बिल्कुल करेले की सब्ज़ी बिल्कुल पसंद नहीं थी, तो उसकी मॉम चाहती थी कि उसका बेटा वही खाए जो वो चाहे, यानी उनके घर में जो कुछ भी बने बेवे उन सब चीज़ों को खाए। तो उसकी मॉम यहाँ पर उसके सामने करेले की सब्ज़ी रख देती है उसे टेस्ट करने के लिए, और बेवे कहता है कि मैं नहीं खाता। तो उसकी मॉम कहती है कि तुम्हें यही खाना पड़ेगा और तुम नहीं खाओगे तो मैं फिर से तुम्हारे दिनों को लूप में चलाती रहूँगी और तुम्हारी लाइफ ऐसे कर करके बर्बाद हो जाएगी। ये सुनकर बेवे अपनी मॉम की बात को मान लेता है और खुशी खुशी वो जो बनाती है वो खा लेता है। हम देखते हैं कि उसकी लाइफ ऐसे ही चल रही होती है लूप में, और वो अपनी क्लासेस में टॉप करने लगा था क्योंकि वो एक दिन को पंद्रह बार जी रहा था और जो लेसन उसे एक दिन पढ़ना चाहिए वो पंद्रह बार पढ़ रहा था। अब एक दिन हम लोग देखते हैं बेबे अपने टीचर से मिलता है और हम देखते हैं कि वो लोग एक ट्रिप पर जा रहे थे और उसकी मॉम मना कर रही थी। तो बेबे अपने टीचर से कहता है कि वो उसकी मॉम से बात करे। तो टीचर जब उसकी मॉम से बात करते हैं, यानी कि जूली से बात करते हैं, तो जूली गुस्सा हो जाती है और टीचर को अपने घर से भगा देती है। अब अगले दिन हम लोग चिंग चैंग लैन नाम के एक लड़की को देखते हैं। यार एक तो वैसे इन चाइनीज़ लोगों का नाम इतना ख़राब होता है तो हमें लोगों को बोलने में ईज़ हो तो हम उस लड़की का नाम लैन रख देते हैं। अब एक दिन हम लोग बेवे को देखते हैं जिसकी मुलाकात लैन से होती है लाइब्रेरी में। हमें पता पड़ता है कि ये दोनों अब एक अच्छे दोस्त बन गए हैं क्योंकि इन दोनों का जो म्यूचुअल टेस्ट था एक टैलेंट में उन दोनों का सेम ही था, क्योंकि इन दोनों को ही आर्ट्स और मार्शल आर्ट दोनों ही पसंद थे। इन लोगों को ड्राइंग करना भी बहुत अच्छा लगता था। अब एक दिन हम लोग यहाँ पर बेवे को देखते हैं जो कि लैन के घर जाता है थोड़ा सा चिल आउट होने के लिए। तो हम देखते हैं कि लैन अपने पेरेंट्स से बेवे को मिलाती है और वो देखती है कि उसकी जो मॉम है, यानी कि बेवे देखता है कि जो लैन की मॉम है वो एक आर्टिस्ट है और उसके जो डैड हैं वो एक सिंगर है। उसे पता पड़ता है कि इनकी जो फैमिली है वो बहुत ज़्यादा चिल आउट है और वो अपने बेटे पर यानी कि अपनी बच्ची पर वो इतना ज़्यादा फोकस नहीं करते। अब हम लोग देखते हैं ये लोग अपना एक गोल्डन टाइम बिता रहे थे। ये लोग वहाँ पर पेंटिंग करते हैं और एक गन से खेलते हैं। हम लोग देखते हैं ये इन लोगों का जो टाइम पीरियड था वो बहुत अच्छा था और यहाँ पर बेबे को भी उस लड़की के साथ रहना बहुत अच्छा लगता है। अब हम लोग देखते हैं कि टीचर की कॉल यहाँ पर जूली पे जाती है और वो कहते हैं कि यहाँ पर जो बेबे है वो आज स्कूल में नहीं आया। तो यहाँ पर जूली अपने बेटे की लोकेशन निकालती है और उसे घर पे लेकर आ जाती है और वो उससे मना करती है कि आज के बाद तुम कभी भी उस लड़की के साथ नहीं खेलोगे।
बेवे अपनी मॉम से मना करता है कि आप मेरे से मेरे फ्रेंड को मत छीनिए, बाकी आप मेरी लाइफ में मेरे से कुछ भी ले सकते हो। तो उसकी मॉम उसकी बात को नहीं मानती और फिर से एक बार रीसेट बटन दबा देती है। हम लोग देखते हैं बेवे फिर से उठता है और वो उठते ही लैन के घर जाता है, पर लैन उसे नहीं पहचान पाती क्योंकि वो अभी तक बेवे से नहीं मिली थी। हम लोग देखते हैं कि बेवे बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है, वो बहुत ज़्यादा चिड़चिड़ा हो जाता है और अपनी मॉम को वो बिल्कुल भी पसंद नहीं करता था। अब क्योंकि बेवे अपनी एक ही दिन को पंद्रह बार जी रहा था तो उसकी ऐसा करने की वजह से हालत ख़राब हो जाती है और उसकी मॉम वो हर कोशिश कर रही थी जो वो कर सकती थी, पर वो ठीक नहीं होता। अब इसके कुछ दिनों बाद डायरेक्ट हमें एक सीन दिखाया जाता है जहाँ पर जो बेवे है वो बड़ा हो चुका है और वो एक अच्छी खासी फर्म में नौकरी करता है जहाँ पर उसकी अच्छी खासी सैलरी है। हमें यहाँ पर पता पड़ता है कि उसकी जो मॉम है उनको एक लड़की पसंद आई है और वो चाहते हैं कि वो लड़की बेवे से शादी करे। और यहाँ हमें पता पड़ता है कि उसकी मॉम बेवे को पूरी तरह से कंट्रोल करना चाहती थी और वो अभी भी उसकी लाइफ में दखल देती थी। अब हम देखते हैं वो लड़की बेवे को टेरिस पे लेकर जाती है और उसे बताती है कि मैं किसी और लड़के से शादी करना चाहती हूँ और मैं तुमसे प्यार नहीं करती। और बेवे भी उसे लैन की फ़ोटो दिखाते उसे मना कर देता है। अब हम लोग देखते हैं कि बेवे मीटिंग के बाद अपने घर पे आ जाता है और वो फेसबुक पे सर्च करता है लैन की फ़ोटो, तो उसे पता पड़ता है कि जो लैन है वो अभी न्यूयॉर्क में एक आर्टिस्ट बन चुकी है और वो वहाँ पर जाके बहुत ज़्यादा फेमस हो चुकी है। अब इसके बाद हम लोग देखते हैं जूली को, जो कि अपनी वैकेशंस बनाने के लिए यूरोप जाने वाली थी और वो अपना पासपोर्ट घर पे ही भूल गई थी। तो हम लोग देखते हैं कि यहाँ पर वो अपने घर जाती है पासपोर्ट को लेने के लिए, पर वहाँ पर तो कुछ और ही था। जहाँ पर हम देखते हैं बेवे को, जिसके हाथ में वही रिमोट था जो अपनी मॉम पे यूज़ करने वाला था उन्हें सबक सिखाने के लिए। पर तभी हम देखते हैं जैसे ही वो उस रिमोट को रीसेट करने के लिए आगे बढ़ता है तभी एक गाड़ी उसको टक्कर मार के चली जाती है। अब जैसे ही गाड़ी की टक्कर बेवे से होती है वो अपने उन्हीं पुराने दिनों में चला जाता है और वो देखता है लैन को और उसकी खूबसूरत यादों में वो वहीं पर खो जाता है। और लैन उसकी तरफ मुस्कुराती है और बेवे उसे देखकर रोने लगता है। और ये movie कुछ इसी तरह यहाँ पर जाके ख़त्म हो जाती है। पर यहाँ पर एक प्लॉट ट्विस्ट है, मैं आपको बताता हूँ कि ये सब कैसे हुआ। तो ये सब कुछ ऐसे हुआ होगा कि जब उस ट्रक ने उसे टक्कर मारी होगी, क्योंकि जो वो रिमोट था वो टूट गया होगा, जिससे कि उसका जो असर है वो ख़त्म हो गया और जो बेवे है वो अपने उन्हीं पुराने दिनों में चला गया जहाँ से उसके इस movie की शुरुआत हुई थी, जहाँ से उसे पहली बार रीसेट करा हो गया था। गाइस फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको एक्सप्लेनेशन कैसी लगी। तब तक के लिए बाय बाय।